हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं चानक दबाएं जाने के बाद मारवार्ड की राजनीती में उलट फेर होता नज़र आरहा है बाटमेर में 6 कॉंग्रिस विदायकों में एक पाइलिट गुड़के और एक गहलोट सरकार में मंत्री तीर विधायकों का दली जाना आगामी दिनों में होने वाले मंत्री मंडल में उसका असर जरूर दिखेगा और बार्टमेर में कॉंग्रेस की राजनीती में बड़ा उलट फेर होता भी नज़र आ रहा है बार्टमेर विधान समा सीट पर लगातार तीसरी बार कॉंग्रेस व बड़ा उलट फेर होता नज़र आ रहा तीनों विधायक दिली में ये बार्टमेर आने की विधायक बताएंगे बड़े नेताओं चर्चाओं दोर जारी बार्टमेर एक विधायक बनेगा मंत्री में वालाल जेन नाम के की घोशना हो सकती बस कुछ समय बात किस नाम की हो रही घोशना कॉंग्रेस का गड़ माने जाने वाला बार्ड मेर में बीते दिनों तीन विधायकों का दिली में राजिसान प्रभारी से मुलकात के बाद से सरहत से राज्तानी तक राजनीती में समझ रखने वाले लोग अलग-अलग क्यास लगा रहे हैं दिली जाने वाले त ध्यान रखा जाएगा और इसी मशक्कत के लिए उन्होंने प्रभारी आजे माखन से मुलकात की है सूत्रों के मुताबिक राजिसान प्रभारी आजे माखन को राजिसान के एक मंत्री की शिकायत भी की है विधायकों ने तीनों में से किसी एक लिए मंत्री बढ़ने की ला में अभी इन विधायकों को उमीद है कि मंत्री मंडल विस्तार में बार्ड मेर जिले से किसी एक को राज्य मंत्री बनाया जा सकता है लेकिन सबसे चौका देने वाली बात ये है कि चौटन सीट से आने वाली विधायक पदमाराम मेगवार पूरी तरीके से खामूशी बढ़ते हुए है वो भी सीम अशोक गैलो ठेमे से आते हैं लेकिन तीन विधायकों के साथ दिल्ली नहीं गए और यही चर्चा का विश्य बना हुआ है गौर तलब है कि बार्ड मेर कॉंग्रेस का हमेशा गड माना जाता रहा है बार्ड मेर विधान समा सीट पर लगातार शक्ष बार कॉंग्रेस विधायक मेवाराम जेन जीत हासल की है आगामी दुनों में मंतरी मंडल के विस्तार के साथ बार्ड मेर में कॉंग्रेस राजनीती में बड़ा उलट फेर होता नज़र आ रहा है विधायकों की राय का असर आगामी मंत्री मंदल विस्तार में दिखेगा विधायक अमीन खान मेवा राम और मदर प्रजापत का दिल्ली में माखन से मुलाकात का असर मारवाट की राजनीती में देखने को मिलेगा अगामी दिनों में मंत्री मंदल के विस्तार के साथ बाड मेर में कॉंग्रेस राजनीती में बड़ा उलट फेर होता नजर आ रहा है